हेलो एवरीवन, आज हम alfred tennyson की मशहूर कविता lady of shalott की समरी करने जा रहे हैं। इस कविता के दरअसल दो वर्जन्स पब्लिश्ड हुए हैं। पहला वर्जन 1832 में पब्लिश हुआ था और उसका रिवाइज्ड वर्जन 1842 में पब्लिश हुआ था। इसका जो रिवाइज्ड वर्जन है वही ज़्यादातर जगह पर पढ़ा जाता है और प्रिस्क्राइब किया जाता है, इसीलिए हम इसका रिवाइज्ड वर्जन यानी कि 1842 का वर्जन आज पढ़ रहे हैं। ये जो कविता है ये किंग आर्थर की मशहूर टेल्स से इंस्पायर है और ये जो हमारी lady of shalott है ये गुनीवियर है। तो अब इसे शुरू करते हैं। कविता की शुरुआत में केमलॉट टाउन की रिवर्स, रोड और लैंडस्केप का डिस्क्रिप्शन दिया जाता है और इसी रिवर के बीचों बीच है शैलोट आइलैंड, जहाँ पर एक टावर के अंदर बीचों बीच हमारी lady of shalott यानी कि गुनीवियर रहती है। रिवर में बोट्स तो तैरा करती हैं पर आइलैंड पे काफ़ी ज़्यादा लोगों का आना जाना नहीं है। किसी ने भी आज तक lady of shalott को नहीं देखा है। हाँ, वहाँ फील्ड्स में काम करने वाले कुछ फार्मर्स ने उसकी आवाज़ ज़रूर सुनी है पर किसी ने आज तक उसे देखा नहीं है। lady of shalott हमेशा एक जाल बुना करती है और वो हमेशा बुनाई का काम करती रहती है, चाहे दिन हो या रात। उसने सुना है कि उसे एक कर्स लगा हुआ है। अगर वो शैलोट शहर को या बाहर की दुनिया को आंखों से देख लेगी या सामने से देख लेगी तो कुछ बुरा होगा, या फिर उसने कभी भी ये बुनाई का काम रोक दिया तो कुछ बुरा होने वाला है, ऐ-, ऐसा उसने सुन रखा है। इसीलिए वो दिन रात बुनाई का काम करती है। हालांकि उसके पास एक मिरर है जिसमें से दुनिया की परछाइयाँ दिखा करती हैं। वो केमलोट शहर को उस मिरर से देखती है, फार्मर्स को देखती है, वहाँ के दिन को देखती है, रातों को देखती है, कपल्स को देखती है और ख़ुद बहुत ही ज़्यादा अकेला सा महसूस करती है। अगले पार्ट में एक शाइनी सा आर्मर से शुरुआत होती है, एक आर्मर जो कि नाइट वगैरह पहना करते हैं। एक नाइट है जिसने बहुत ही शाइनी आर्मर पहना हुआ है, उसके घुंघराले बाल हैं, कैरिस्मेटिक पर्सनैलिटी है उसकी, वो जैम के जैसा दिखाई देता है। यहाँ जिस नाइट की बात हो रही है वो नाइट कोई और नहीं सर लैंसलॉट हैं, जो कि मशहूर किंग आर्थर की टेल्स में नजर आते हैं। सर लैंसलॉट जो है वो रिवर के किनारे हॉर्स राइडिंग कर रहे थे और lady of shalott ने उसे देख लिया। वो उनसे चार्म हो गई, इतनी चार्म हो गई कि उसने अपने बुनने का काम रोक दिया। क्योंकि उसने बुनाई रोक दी, कर्स चालू हो गया। उसका जो शीशा था, मिरर था जिससे वो दुनिया को देखा करती थी, वो भी टूट जाता है। और lady of shalott को पता चल चुका है कि अब कर्स काम करने वाला है, अब उसके डूम की शुरुआत होने वाली है। इसीलिए वो टावर को छोड़ देती है, एक बोट ढूंढती है और बोट को सजाती है। बोट पर लिख देती है lady of shalott और रिवर पार करके कैमलॉट जाने लगती है।
वो उस बोट से रातों का सफ़र तय करती है कैमलॉट जाने के लिए। वो पूरी रात गाना गुनगुनाते हुए जाती है अपनी आने वाली मौत का। वो तब तक गाती है जब तक कि उसकी आवाज़ रुक नहीं जाती और उसकी आंखों की रोशनी डिम नहीं होती चली जाती। अंततः लेडी ऑफ शैलोट अपनी एक अंतिम सांस लेती है। सुबह सब केमलोट के लोग इकट्ठा होते हैं, लॉर्ड्स और लेडीज़ और वहाँ के लोग और सारे के सारे जो नाइट्स होते हैं वो सब इकट्ठा होते हैं। जब वो बोर्ड पर लिखा हुआ पाते हैं लेडी ऑफ शैलोट, तब उन्हें यकीन नहीं होता और उनके अंदर एक डर सा बैठ जाता। कोई उसे हाथ तक नहीं लगा पाता। लोगों का दिल इतना भर आता है और वो इतने कांपने लगते हैं कि कोई उसे छूता तक नहीं है। केवल एक लैंसलॉट ही है जो इसकी हिम्मत कर पाता है और वो आकर लेडी को देखता है। तो ये थी पूरी summary of the lady of shalott. कितनी प्यारी सी पोएम थी ना। अगर आपको ये समरी पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसे अपने फेवरेट लोगों को शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.